Hello viewers, welcome to Rihana's recipes. आज हम बनाने वाले हैं मुहर्रम में बनने वाले special recipes में हम मीठे roat, chonge, dahi butti और dhuood ka Sharbat कैसा बनाते हैं देखेंगे। फर्स्ट बनाने वाले रेसिपी है methi roti यानी कि roat. फिर किस बात की देरी फ्रेंड, चलो ये रेसिपी बनाना शुरू करेंगे। फर्स्ट स्टेप है दूध को गर्म करना। एक से दो कप जितना दूध ले लीजिए। दूध को अच्छा सा गर्म कर देंगे। ये दूध सारा यूज़ नहीं करेंगे, जितना ज़रूरत है उतना दूध को यूज़ कर लेंगे। अब ये दूध अच्छा सा गर्म हो गया है, एक उबाल आ गया है। गैस को ऑफ करके साइड में रख देंगे दूध को ठंडा होने के लिए। तब तक अगला प्रोसेस देखेंगे। एक पैन ले लेंगे, गैस को ऑन कर देंगे। पैन गर्म होने के बाद एक टीस्पून जितना घी ऐड कर लेंगे। अब एक घी को मेल्ट होने देंगे। घी मेल्ट हो गया है। अब इसमें ऐड कर देंगे थोड़े से कटी हुई काजू, थोड़े से कटे हुए बादाम। अब मन चाहे कोई भी ड्राई फ्रूट्स ऐड कर ले सकते हैं और चाहे तो इसमें पिस्ता, चिरौंजी, किशमिश कुछ भी ऐड कर सकते हैं। ये ड्राई फ्रूट्स की क्वांटिटी थोड़ा कम ज़्यादा करके भी डाल सकते हैं। लो फ्लेम पे रख के हल्का सा कलर चेंज होने तक एक काजू बादाम को फ्राई कर लेंगे। अभी फ्राई हो गए हैं। अब गैस को ऑफ कर देंगे। ऑफ करके अब इसमें ऐड कर देंगे थोड़े से तरबूज के बीज और थोड़ा सा घिसा हुआ सूखा नारियल ऐड कर लेंगे। अब ये सूखा नारियल और तरबूज के बीज को फ्राई कर लेंगे। ध्यान रख लीजिए गैस के फ्लेम को बंद करके ही ये आप फ्राई करना है, नहीं तो जल्दी ही जल जाएंगे। एक आधा मिनट तक फ्राई कर लीजिए, तवा गर्म ही रहता है। एक बड़ा मिक्सिंग बाउल लेके अब ये फ्राई करके रखे हुए इंग्रेडिएंट्स को ऐड कर लेंगे। अब ये ऐड करने के बाद यही पैन या दूसरा पैन ले सकते हैं। मैं यही पैन ले रही हूँ क्योंकि घी है, क्यों वेस्ट करें। अब गैस को ऑन करके ये पैन को गर्म होने देंगे। पैन गर्म होने के बाद दोबारा से डेढ़ टीस्पून जितना घी ऐड कर लेंगे। एक घी को मेल्ट होने देंगे। घी मेल्ट होने के बाद डेढ़ कप जितना गेहूं का आटा ऐड कर लेंगे। अब एक गेहूं का आटे को लो फ्लेम पे रख के लगातार चलाते हुए अच्छे से भूनेंगे, ये गेहूं का आटा कलर चेंज होने तक। गेहूं के आटे से अच्छी सी खुशबू आने तक हम भूनेंगे। लगातार आप चलाते ही रहना है और गैस के फ्लेम को लो फ्लेम पे ही रखना है। मीडियम या हाई फ्लेम पे रखेंगे तो जल्दी ही आटा जल जाएगा। देखो इसी तरह का कलर आना है आटे में। अभी अच्छा सा कलर आ गया है। गैस को ऑफ कर देंगे। अभी आटे को वही बाउल में निकाल लेंगे जो हम ड्राई फ्रूट्स फ्राई करके रखे हुए, डाल के रखे हुए, ये बाउल में ही ऐड कर लेंगे। अब ये ऐड करने के बाद यही पैन ले लूँगी मैं। दोबारा से गैस को ऑन कर देंगे। पैन गर्म होने के बाद एक से दो टीस्पून जितना घी ऐड कर लेंगे। अब एक घी को मेल्ट होने देंगे। घी मेल्ट होने के बाद एक कप जितना सूजी ऐड कर लेंगे, यानी कि रवा।
अब इस सोजी को भी लो फ्लेम पे रख के लगातार चलाते हुए सोजी कलर चेंज होने तक फ्राई कर लेंगे। लो फ्लेम पे ही रखना है और लगातार चलाते ही रहना है। भी देखो सोजी अच्छा सा कलर चेंज हो गई है। इसी तरह गोल्डन कलर में आ जाना है सोजी। अब गैस को ऑफ कर देंगे। अब इस सोजी को बाउल में ऐड कर लेंगे। दूसरे इंग्रेडिएंट्स भी फ्राई करके रखे हुए ये बाउल में ही ऐड कर लीजिए। अभी अच्छा सा मिक्स कर देंगे सारे इंग्रेडिएंट्स अच्छा सा मिक्स होने तक। अभी सोजी आटा सब गर्म ही है, अब साइड में रख दीजिए। अब नेक्स्ट प्रोसेस देखेंगे। एक मिक्सर जार ले लेंगे, इसमें एक कप जितना चीनी ऐड कर लेंगे। मीठे के हिसाब से चीनी थोड़ा कम ज़्यादा करके डाल सकते हैं। इसमें पाँच से छः इलायची ऐड करके ग्राइंड कर लेंगे। यहाँ पे मैं इलायची यूज़ कर रही हूँ, आपके पास नहीं होगा तो इलायची पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। देखो इसी तरह अच्छा सा ग्राइंड कर लेंगे। अभी पाउडर चीनी को ऐड कर लेंगे। ये रवा आटा सब गर्म ही है, अब इसमें ही हम ऐड कर देंगे, ठंडा करने की ज़रूरत नहीं है। अब ये चीनी पाउडर ऐड करके अच्छा सा मिक्स कर लेंगे, ये सारे इंग्रेडिएंट्स अच्छा सा मिक्स होने तक। इलायची हम फ्रेश डालने से फ्लेवर अच्छा सा रहेगा, आपके पास होगा तो ज़रूर इलायची ही यूज़ कर लीजिए। अब घी ऐड कर लेंगे इसमें दो से तीन टेबलस्पून जितना घी। घी थोड़ा ज़्यादा डालेंगे तो ही टेस्ट अच्छा लगता है। अभी घी डालने के बाद दोबारा से अच्छा सा मिक्स कर लेंगे। अभी मिक्स करने के बाद अब दूध ऐड कर लेंगे। दूध थोड़ा ही डाल लीजिए, बहुत ही डालेंगे तो ज़्यादा पतला हो जाएगा,
क्योंकि हम पाउडर चीनी यूज़ करे थे। दूध डालने के बाद चीनी मेल्ट होने लगेगी, इसलिए ये और पतला हो जाएगा। मैं थोड़ा पतला ही कर दी थी, आप ध्यान से डाल लीजिए डालने के टाइम दूध को। आप ज़्यादा दूध डाल डालेंगे तो गलती से फिर इसमें थोड़ा सा गेहूं का आटा भून के ऐड कर लीजिए। गेहूं का आटे की क्वांटिटी रवे से थोड़ा ज़्यादा ही रहना है। अभी अच्छा सा मिक्स करने के बाद ढक देंगे। ढक के एक घंटे के लिए छोड़ देंगे। एक घंटे के लिए छोड़ने के बाद रवा सारा ये दूध को ऑब्जर्व कर लेगा, ये थोड़ा थिक हो जाएगा। मैं ढक देती हूँ। एक घंटे के बाद अगला प्रोसेस देखेंगे। अब एक घंटा हो गया है, चलो चेक कर लेंगे। देखो ये methi roti का डो थोड़ा सा थिक हो गया है, अब देख सकते हैं, तो भी थोड़ा सा पतला ही है ये, थोड़ा दूध ज़्यादा ही पड़ गया था तो इसलिए मैं क्या कर दूंगी, इसमें थोड़ा सा आटे को भून के डाल दूंगी। अब डालने के टाइम दूध को ध्यान से डाल लीजिए। बे भुना हुआ आटा है, थोड़ा थोड़ा करके डाल दूंगी, ये अच्छा सा डो परफेक्ट बनने तक।
बहुत ही ज़्यादा पतला नहीं था डो, इसलिए थोड़ा ही आटा डाल के मैं गूंद रही हूँ। आप गलती से और ज़्यादा दूध पड़ जाएगा तो थोड़ा चीनी भी ऐड कर लीजिए पाउडर बना के, क्योंकि आटे की क्वांटिटी ज़्यादा पड़ती है, ज़्यादा पतला हो जाएगा तो ये डो की मिठास कम हो जाती है, इसलिए और थोड़ा चीनी को भी ऐड कर लीजिए। दोबारा से ये अच्छे से गूंद देती हूँ मैं डो को। ये बनके तैयार हो गया है मीठी रोटी का डो। इसी तरह रहना है। अब मीठी रोटियां बना लेंगे। थोड़ा सा घी ले लीजिए, दोनों हाथों को अच्छा सा घी से ग्रीस कर लेंगे ताकि ये डो चिपके ना। अब थोड़ा सा डो ले लेंगे। चपाती को बनाते हैं उससे थोड़ा लोली बड़ी ही बना लीजिए। बहुत ही ज़्यादा बड़ी रोटी नहीं बनाना है क्योंकि ये टूट सकता है। मेरे चैनल पर आप नए होंगे तो प्लीज़ फ्रेंड्स मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके लिए सब्सक्राइब बटन को प्रेस कीजिए और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि मैं अपलोड करेगी तो वीडियो आप सबसे पहले देख सके। अब दो पॉलिथीन पेपर्स ले लेंगे। अब बटर पेपर होगा तो बटर पेपर भी यूज़ कर सकते हैं। सभी के पास बटर पेपर अवेलेबल नहीं रहता है, इसलिए मैं यहाँ पे पॉलिथीन पेपर यूज़ कर रही हूँ। थोड़ा सा घी घी लेके ये पॉलिथीन पेपर को लगा देंगे एक साइड। थोड़े से तरबूज के बीज और थोड़ा सा ग्रेट किया हुआ सूखा नारियल ले लेंगे। थोड़ा सा ऐड कर लेंगे ये पेपर पे। ऐड करने के बाद ये डो ले लेंगे। अब ये रोटी के पेड़े को रख देंगे। रख के ऊपर से थोड़ा सा घी ऐड कर लीजिए ताकि ऊपर से भी चिपके ना। ऐड करने के बाद और थोड़ा सा सूखा नारियल और ये तरबूज के बीज ऐड करके और एक पॉलिथीन पेपर ऊपर रख देंगे। इसी तरह जैसा मैं वीडियो में दिखा रही हूँ। अब इसको प्रेस कर लेंगे। ये रोटी ज़्यादा पतली नहीं बनाना है, न ज़्यादा बड़ी। आप ज़्यादा बड़ी रोटी बनाएंगे तो ये तवे पे डालेंगे तो फिर पलटने के टाइम टूट सकती है, इसलिए इस बात की ध्यान रख लीजिए, ना ज़्यादा पतली रहना है ना ज़्यादा बड़ी। देखो इतनी मोटी रहना है, और चाहे तो इससे छोटी रोटी भी आप बना सकते हैं, इससे बड़ी ज़्यादा नहीं बना लीजिए। अब एक तवा ले लेंगे, गैस को ऑन कर देंगे। तवा गर्म होने के बाद थोड़ा सा घी ऐड कर लेंगे। अब एक घी मेल्ट होने के बाद ये मीठी रोटी को ऐड कर लेंगे। सावधानी से ऐड कर लीजिए क्योंकि टूट सकती है, बहुत ही स्मूथ रहती है। लो फ्लेम पे रख के एक मिनट तक सेकेंगे ये गोल्डन कलर आने तक। अब ये ऊपर साइड भी थोड़ा सा घी ऐड कर लेंगे। अब ये घी ऐड करने के बाद इसको एक मिनट तक पकाएंगे। ये नीचे साइड से कलर चेंज होने तक सावधानी से कलर चेंज होने के बाद पलट लेंगे। इस बात की ध्यान रख लीजिए, बहुत ही नरम रहता है। पलटने के टाइम अब सावधानी नहीं बरतेंगे तो टूट सकती है रोटी। भी देखो सावधानी से पलट लेंगे दूसरे साइड। दूसरे साइड भी एक मिनट तक ये कलर चेंज होने तक फ्राई कर लेंगे। देखो इसी तरह कलर चेंज होना है।
इसी तरह दूसरे साइड भी कलर चेंज होने तक फ्राई करके निकाल लेंगे। अब ज़्यादा उलटते पलटते नहीं रहना है, बस एक ही बार आपको पलटना है। अभी दोनों साइड्स भी कलर चेंज होने के बाद इसी तरह पैन से प्लेट में निकाल लीजिए। चम्मच से निकालेंगे तो टूट सकता है। इसी तरह हम रोटियां बना लेंगे, सारे मीठे रोटियां। सेम प्रोसेस ही है, साइज चाहे तो आप थोड़ा छोटा बना सकते हैं। रोटियां निकालने के बाद रोटी पे रोटी बिल्कुल नहीं रखना है। एक बड़ा प्लेट ले लीजिए, इसी तरह एक एक करके रख देंगे ये अच्छा सा ठंडा होने तक। गरम पे रोटी बहुत ही नरम रहती है, ठंडा हो जाएगी तो अच्छी से सख्त हो जाएगी रोटी। देखो इसी तरह मैं सारे रोटियां बना ली थी और ठंडे भी कर दी थी। अभी परफेक्ट से बनके तैयार हो गई ही andhra मुहर्रम स्पेशल मीठे रोटी। ये रोटी को आप तीन से चार दिन तक रख के खा सकते हैं। मीठा ज़्यादा डालेंगे तो थोड़े दिन ज़्यादा रख के खा सकते हैं। कैसे लगी फ्रेंड्स फिर आज की रेसिपी? आप भी बनाइए, खाइए, खिलाइए। कैसे लगी कि मुझे कमेंट कीजिए। रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक। नेक्स्ट हम बनाने वाली रेसिपी है मीठे chonge. रेसिपी बनाना शुरू करेंगे। एक मिक्सिंग बाउल ले लेंगे, उसमें एक कप जितना गेहूं का आटा ऐड कर लेंगे और एक टेबलस्पून जितना चीनी ऐड कर लेंगे। चीनी ये ऑप्शनल ही है, आप नहीं डालना चाहे तो अवॉइड कर सकते हैं। अब एक टेबलस्पून घी ऐड कर लेंगे। अब एक घी डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे मैं घी यूज़ कर रही हूँ, आप चाहे तो ऑयल से भी बना सकते हैं। घी डालेंगे तो टेस्ट अच्छा लगेगा। अभी अच्छे से मिक्स करने के बाद थोड़ा थोड़ा करके पानी डाल के डो को गूनेंगे। जैसा चपाती डो को गूंदते हैं उससे थोड़ा सा और सख्त ये डो को गूनेंगे। अब ये डो बन गया है। अब ये डो को और एक दो मिनट तक अच्छे से गूनेंगे। अब ये गूनने के बाद ऊपर से थोड़ा सा घी या ऑयल को अप्लाई करके इसको रख देंगे ढक के। पाँच से दस मिनट के लिए ढक के रख देंगे, तब तक अगला प्रोसेस देखेंगे। अब ये ढक देती हूँ मैं, पाँच मिनट छोड़ देंगे। अब नेक्स्ट प्रोसेस, एक मिक्सर जार लेके इसमें आधा कप जितना चीनी ऐड कर लेंगे। ये आधा कप से एक टेबलस्पून जितना कम है, एक टेबलस्पून हम डो में यूज़ करे थे। चार से पाँच इलायची ऐड कर लेंगे। अब ये पाउडर बना लेंगे। अच्छे से पाउडर बना लीजिए। ये चीनी को दरदरा नहीं पीसना है, अच्छे से पाउडर बनना है। अभी देखो ये चीनी का पाउडर बनके तैयार हो गया है। एक मिक्सिंग बाउल में निकाल लेंगे ये चीनी के पाउडर को। अब इसमें ऐड कर देंगे दो टेबलस्पून जितना सूखा नारियल ग्रेट किया हुआ। सूखा नारियल लेके ग्रेट कर लीजिए इसी तरह। अब एक सूखा नारियल ग्रेट किया हुआ ऐड कर लेंगे।
ये ग्रेट किया हुआ नारियल की क्वांटिटी थोड़ा कम ज़्यादा करके ऐड कर ले सकते हैं। अब इस साइड में रख देंगे। अब ये डो को ले लेंगे। दोबारा से एक से दो मिनट तक गून लीजिए। गूनने के बाद अब ये पेड़े बना लेंगे। पेड़े छोटे बड़े बना ले सकते हैं। आपको चोंगे बड़े चाहे तो थोड़ा बड़े पेड़े बना लीजिए, छोटे चोंगे चाहे तो छोटे पेड़े बना लीजिए। मैं मीडियम साइज में बना रही हूँ। इसी तरह हम पेड़े बना लेंगे। पेड़े सारे पेड़े नहीं बनाना है, थोड़े ही पेड़े बना लीजिए, नहीं तो ये सूख जाएंगे।
पेड़े थोड़े बनाने के बाद ढक के रख देंगे। अब ये पेड़े बनाने के बाद बिल्कुल खुला नहीं रखना है, नहीं तो ये डो सूख जाएगा, पापड़ सही से नहीं आएंगे। ढक्कन से या कपड़े से आप ढक दीजिए। मैं थोड़े पेड़े बना दूंगी, पेड़े भी सारे नहीं एक ही बार बनाना है। थोड़े पेड़े बना के ढक के रख देंगे। अब एक पेड़ा लेके डस्ट के लिए थोड़ा सा आटा ले लीजिए। ये पेड़े को राउंड कर लेंगे और डस्ट कर देंगे आटे में। डस्ट करके बेल लेंगे। आप जितना पतला बेल सकते हैं उतना पतला पापड़ बेल लीजिए। अच्छा सा पतला बेलना है, बिल्कुल मोटा नहीं रहना है। मोटा होएगा तो पूरी का जैसा रहेगा, क्रिस्पी नहीं आएगा। जितना पतला बेलते हैं उतना क्रिस्पी आएगा पापड़। देखो इसी तरह अच्छा सा पतला बेलना है। इसी तरह हम थोड़े से पापड़ बना लेंगे। पापड़ बनाने के बाद एक्स्ट्रा जो आटा रहेगा डस्ट निकाल दीजिए, नहीं तो ऑयल ख़राब हो जाएगा ऑयल में डालने के बाद। इसी तरह हम थोड़े से पापड़ को बेल लेंगे। ये चोंगे बनाने के टाइम दो लोग होंगे तो आसानी से रेसिपी को बना सकते हैं। पापड़ को ज़्यादा एक ही बार नहीं बना लीजिए। ये चार पापड़ बना ली थी मैं, ये डीप फ्राई करके दिखा दूंगी। मेरे चैनल पर आप नए होंगे तो प्लीज़ फ्रेंड्स मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके लिए सब्सक्राइब बटन को प्रेस कीजिए और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को क्लिक कीजिए, ताकि मैं अपलोड करेगी तो वीडियो आप सबसे पहले देख सके। अब एक पैन ले लेंगे, गैस को ऑन कर देंगे। पैन में ऑयल डाल देंगे डीप फ्राई के लिए। वे ऑयल को मीडियम फ्लेम पे रख के अच्छा सा गर्म होने देंगे। ऑयल अच्छा सा गर्म होने के बाद हम एक पापड़ को ऐड कर लेंगे ऑयल में। मीडियम फ्लेम पे रख के पापड़ को दोनों साइड्स भी अच्छा सा क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। गैस के फ्लेम को आप मीडियम पे ही रख लीजिए। हाई फ्लेम पे रखेंगे तो जल्दी ही ये फ्राई हो जाएंगे, ये क्रिस्पी नहीं बनेंगे। मीडियम फ्लेम पे रख के फ्राई करेंगे तो ही ये पापड़ अच्छा सा क्रिस्पी बनते हैं। ये पापड़ हल्का सा कलर चेंज होने तक फ्राई कर लीजिए। ज़्यादा गोल्डन ब्राउन कलर आने की ज़रूरत नहीं है। दोनों साइड्स भी उलटते पलटते हुए पापड़ को अच्छा सा फ्राई कर लीजिए, डीप फ्राई। अभी देखो पापड़ अच्छा सा क्रिस्पी हो गया है। ये पापड़ को निकाल देती हूँ मैं ऑयल से। पापड़ को ऑयल से निकालने के फ़ौरन ही आप ये बना के रखे हुए चीनी के पाउडर को ऐड कर लेंगे ऊपर से। इसी तरह देखो आप जितना चाहे उतना पाउडर को ऐड कर सकते हैं। ये प्रोसेस आप ऑयल से निकालने के तुरंत ही करना है, क्योंकि पापड़ में थोड़ा ऑयल रहता है फर्स्ट ही, तो हम ये चीनी का पाउडर डालेंगे तो चिपक जाएगा। ये दोनों साइड्स भी आप चाहे तो ये चीनी का पाउडर को ऐड कर सकते हैं, नहीं तो एक ही साइड ही ऐड कर सकते हैं।
इसी तरह हम पापड़ को डीप फ्राई करके निकाल लेंगे। निकालने के फ़ौरन ही ये चीनी के पाउडर को ऐड कर लेंगे। इसी तरह पापड़ को फ्राई करने के बाद ऊपर से चीनी का पाउडर ऐड कर लेंगे। चीनी की पाउडर की क्वांटिटी थोड़ा कम ज़्यादा करके डाल सकते हैं। आपको मीठा ज़्यादा पसंद होगा तो थोड़ा एक्स्ट्रा ही डाल लीजिए पाउडर को। इसी तरह सारे मीठे पापड़ को बना लेंगे। बनके तैयार हो गई ही मुहर्रम स्पेशल मीठे चोंगे की रेसिपी। आप भी ज़रूर ट्राई करके देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही यम्मी बनते हैं। ये रेसिपी को आप 20 से 25 दिन स्टॉक रख के खा सकते हैं। देखिए ना फ्रेंड्स, कितना आसान है ये मीठे चोंगे रेसिपी बनाना। आप भी ज़रूर ट्राई करके देखिए, बनाइए, खाइए, खिलाइए। कैसी लगी कि मुझे कमेंट कीजिए। रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और टेस्टी recipes के
नेक्स्ट बनाएंगे dahi butti की रेसिपी।
चलो रेसिपी बनाना शुरू करेंगे। एक बड़ा बाउल ले लेंगे, उसमें एक कप जितना चावल ऐड कर लेंगे। मैं यही कप से चावल की मेजरमेंट ले रही हूँ। आप जितना चाहे dahi butti अपने हिसाब से चावल को ले लीजिए। अभी नॉर्मल चावल ही है जो हम डेली यूज़ के लिए यूज़ करते हैं, वही चावल, बासमती राइस नहीं है ये। अभी चावल को दो बार अच्छा सा धो लेंगे। मैं चावल को धो ली थी। अब इसमें पानी डाल के 15 से 20 मिनट के लिए चावल अच्छा सा भीगने तक भिगो के रख देंगे। अब चावल को पका लेंगे। 15 मिनट चावल अच्छा सा भीग गए हैं। अब एक पैन ले लेंगे, इस भिगो के रखे हुए ये चावल को ऐड कर लेंगे, उसमें पानी ऐड कर लेंगे। यही कप से एक कप चावल ले ली थी, तो इसमें पानी ऐड कर देंगे। 4 से 5 कप जितने पानी ऐड कर लेंगे। जो हम नॉर्मल चावल पकाने के लिए 2 कप पानी डालेंगे, बट ये चावल को हम नरम पकाना है, इसलिए 4 से 5 कप जितना पानी ऐड कर देंगे। गैस को ऑन कर देंगे, इसमें स्वाद अनुसार नमक ऐड कर लेंगे। अब ये चावल को अच्छे से पकने तक पकाएंगे। मेरे चैनल पर आप नए होंगे तो प्लीज़ फ्रेंड्स मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। इसके लिए सब्सक्राइब बटन को प्रेस कीजिए और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को क्लिक कीजिए, ताकि मैं अपलोड करेगी तो वीडियो आप सबसे पहले देख सके। अब ये चावल अच्छा सा पकने लगा है। चलाते हुए बीच-बीच में चावल को अच्छे से पकने तक पकाएंगे। चावल अच्छा सा नरम पकाना है। अभी चावल अच्छे सा गल गए ही और थोड़ी देर चावल को पकाना है। इसमें और थोड़ा पानी है। चावल को अच्छा सा नरम पकाना है, बीच-बीच में चलाते रहिए। चावल अच्छे से नरम होने तक पकाएंगे। देखो इसमें थोड़ा पानी है। अब क्या कर देंगे, ढक के और एक 5 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे रख के चावल पकने तक छोड़ देंगे। तब तक चावल अच्छे से नरम पक जाएगा। मीडियम फ्लेम पे या लो फ्लेम पे रख के पका लीजिए 4 से 5 मिनट तक। 5 मिनट पकाने के बाद गैस को ऑफ कर देती हूँ मैं।
और एक पाँच मिनट तक ऐसा ही छोड़ देंगे, ढक्कन बिल्कुल नहीं निकालिए। पाँच मिनट के बाद ढक्कन निकाल लेंगे। अभी पाँच मिनट हो गए ही, ढक्कन निकाल लेंगे। देखो ये चावल अच्छा सा नरम पक गए ही। अब ये चावल को मैश कर लेंगे चम्मच से ही। बहुत ही ज़्यादा मैश करने की ज़रूरत नहीं है, बस हल्का सा मैश कर लेंगे। चावल गर्म रहने के टाइम ही अच्छा सा मैश होते हैं, ठंडे हो जाएंगे तो सही से मैश नहीं कर सकते ही। इसी तरह हम मैश कर लेंगे। देखो अभी चावल को अच्छा सा मैश करने के बाद दूध ऐड कर लेंगे। दो से तीन कप जितना दूध गर्म करके ठंडा किया हुआ दूध है ये। चावल ये अच्छा सा गर्म ही है। ये चावल गर्म होने की टाइम ही दूध को ऐड कर लीजिए, तभी चावल अच्छा सा दूध को ऑब्जर्व कर लेगा। चावल ठंडे हो जाएंगे तो दूध को गर्म करके ऐड कर लीजिए। चावल या दूध कोई एक चीज़ गर्म रहना है। अब ये अच्छा सा मिक्स कर लेंगे। दोबारा से ढक के ये अच्छा सा ठंडा होने के लिए रख देंगे पंद्रह से बीस मिनट तक। ये ठंडा होने के बाद अगला प्रोसेस देखेंगे। ढक देती हूँ मैं, पंद्रह मिनट के बाद अगला प्रोसेस देखेंगे। अभी पंद्रह मिनट हो गए हैं, चावल अच्छा सा ठंडे हो गए हैं। आप देख सकते हैं ये सारा दूध अच्छा सा ऑब्जर्व हो गया है चावल में। दही ले लेंगे, एक से डेढ़ कप जितना दही। दही की क्वांटिटी थोड़ा ज़्यादा डालेंगे तो ही टेस्ट अच्छा लगता है। अब ऐड कर देंगे एक टीस्पून जितना अदरक लहसुन का पेस्ट। बहुत ही ज़्यादा अदरक लहसुन पेस्ट नहीं डाल लीजिए, फ्लेवर ज़्यादा हो जाएगा। अब थोड़ी सी कटी हुई धनिया पत्ता ऐड कर लेंगे, अच्छा सा मिक्स कर लेंगे। मैं नमक नहीं ऐड कर रही हूँ क्योंकि चावल में ही पकने के टाइम ज़्यादा नमक डाली थी, तो आप चख के देख लीजिए, नमक कम लगेगा तो और थोड़ा नमक ऐड कर लीजिए। और चाहे तो इसमें कटी हुई हरी मिर्च या हरी मिर्च का पेस्ट ऐड कर सकते हैं। अब इसे सर्व कर लेंगे। बनके तैयार हो गई है dahi butti. इसको हम ऑनियन स्लाइस और हरी मिर्च के साथ सर्व कर देंगे। इसे सर्व करने के टाइम और चाहे तो बारीक कटी हुई प्याज को भी ऐड करके सर्व कर सकते हैं। बनके तैयार हो गई है dahi butti. आप भी ज़रूर ट्राई करके देखिए, बहुत ही हेल्थी है, बच्चों को बड़ों को सबको पसंद आएगी। कैसी लगी फ्रेंड्स फिर आज की रेसिपी? मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आएगी तो लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। कैसे लगी कि मुझे कमेंट कीजिए। मैं
नेक्स्ट बनाने वाली रेसिपी है dhuood ka Sharbat. बहुत ही सिंपल रेसिपी है। चलो रेसिपी शुरू करेंगे। इसके लिए एक पैन ले लेंगे, गैस को ऑन कर देंगे। अभी पैन में घी ऐड कर लेंगे, एक से डेढ़ टेबलस्पून जितना घी ऐड कर लेंगे। अभी घी को मेल्ट होने देंगे। इसमें मैं ड्राई फ्रूट्स कच्चे ही डाल रही हूँ। आप चाहे तो ये घी में ड्राई फ्रूट्स को फ्राई करके निकाल भी सकते हैं। अभी घी मेल्ट हो गया है। अब इसमें ऐड कर देंगे दूध। दो कप जितना दूध है। अब ये दूध को अच्छा सा गर्म होने देंगे हाई फ्लेम पे रख के एक उबाल आने तक।
बीच में एक बार चलाएंगे क्योंकि नीचे से जल जाएगा दूध, नहीं तो क्योंकि दूध गाढ़ा है अच्छा सा। इसमें ऐड कर देंगे थोड़े से कटे हुए काजू, बादाम और पिस्ता। बादाम का छिलका निकाल के डाल लीजिए और चाहे तो इसमें चिरौंजी ऐड कर सकते हैं, खसखस भी ऐड कर सकते हैं। एक बार मिक्स कर देंगे। अभी दूध को अच्छा सा एक उबाल आने तक पकाएंगे हाई फ्लेम पे रख के। दूध अच्छा सा गाढ़ा होगा तो ही ये शरबत टेस्टी बनेगा। आप पतला दूध लेंगे तो इतना टेस्टी नहीं आएगा। अभी देखो ये दूध में एक उबाल आ गया है। अब गैस के फ्लेम को लो फ्लेम पे कर दीजिए। अब इसमें ऐड कर देंगे चीनी, तीन से चार टेबलस्पून चीनी। मीठे के हिसाब से चीनी थोड़ा कम ज़्यादा करके डाल सकते हैं। अब अच्छा सा मिक्स कर देंगे और एक मिनट पकाएंगे चीनी मेल्ट होने तक। अब ऐड कर देंगे वन बाई फोर्थ टी स्पून इलायची पाउडर। इलायची पाउडर फ्रेश बना के डाल लीजिए तो फ्लेवर अच्छा रहेंगे। हम बना के रखे हुए पाउडर को या बाज़ार का पाउडर को डालेंगे तो इतना फ्लेवर नहीं आएगा। कभी भी dhuood ka Sharbat बनाने के टाइम आप फ्रेश से इलायची पाउडर बना के डाल लीजिए। कभी मिठों में भी हम बनाने के टाइम इलायची पाउडर घर से ही जब मीठा बनाते हैं तभी आप फ्रेश पीस के डालेंगे तो फ्लेवर्स अच्छा रहेंगे। वे चीनी भी मेल्ट हो गई होगी। अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक टेबलस्पून जितना तुरपा हुआ नारियल। यहाँ पे मैं सूखा नारियल ऐड कर रही हूँ, आप चाहे तो कच्चा नारियल भी ऐड कर सकते हैं। कच्चा नारियल डालेंगे तो और टेस्ट अच्छा लगेगा। मेरे पास नहीं था तो मैं सूखा नारियल ही डाल दी थी। एक बार मिक्स, मिक्स कर देंगे, गैस को ऑफ कर देंगे। अभी एक बाउल में निकाल लेंगे। अभी शरबत को अब फ्रिज में रख दीजिए एक घंटे के लिए, अच्छा सा ठंडा होने तक। ये ठंडा होने के बाद सर्व कर लेंगे। इस शरबत को आप गर्म भी सर्व कर सकते हैं, ठंडा करेंगे तो टेस्ट अच्छा लगेगा। और एक ग्लास में निकाल लेंगे। ये शरबत को एक बार अच्छा सा मिक्स कर देंगे, क्योंकि हम इसमें नारियल सब ड्राई फ्रूट्स डाले थे, इसलिए एक बार मिक्स करके डाल लीजिए, नहीं तो नीचे हो जाएंगे वो सब। देखिए ना फ्रेंड्स, कितना आसान है एक dhuood ka Sharbat बनाना। आप भी ज़रूर ट्राई करके देखिए। फिर किस बात की देरी फ्रेंड्स, आप भी ज़रूर ट्राई करके recipes को कैसे लगी कि मुझे कमेंट कीजिए। recipes अच्छे लगी तो लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। और टेस्टी recipes के लिए मेरे चैनल को अब तक आप सब्सक्राइब नहीं किया हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है फ्रेंड्स, ताकि मैं और अच्छे अच्छे recipes आपके लिए लाती रहूँ। फिर मिलेंगे अगली रेसिपी के साथ। Thank you for watching.